माँ के पैर के नीचे जन्नत माना जाता है, यानी कि माँ के प्रेम, प्यार और माँ के आशीर्वाद से इंसान स्वर्ग भी प्राप्त कर लेता है। यही माँ, यही वो महिला कई रूपों में हमारे समाज में, हमारे देश में, हमारे आसपास में आदरणीय होती है, सम्माननीय होती है, पूजनीय होती है। लेकिन जब बात महिलाओं की आती है तो समाज में, राजनीति में या फिर कहें कि नौकरी पेशा में हिस्सेदारी कितनी है, आज भी सोच सकते हैं या फिर कहें कि इस तबके के पीछे बहुत सारी समस्याएं मौजूद है जिससे महिलाएं जंग कर रही है। आप देख रहे हैं Live Bihar, मैं हूं आपके साथ असलम अब्बास। दरअसल Loksabha चुनाव यानी कि सियासत में महिलाओं की हिस्सेदारी और भागीदारी की बात तो हमेशा होती है। मौजूदा समय में जिस तरीके से निवर्तमान सरकार, एनडीए सरकार महिलाओं को Loksabha यानी कि संसदीय प्रणाली में आरक्षण देने की भी बात कही है, लेकिन लागू कब से होगा ये अभी कोई पता नहीं है, कोई जानकारी नहीं है। लेकिन हमेशा से महिलाओं की राजनीतिक हिस्सेदारी, सियासत में भागीदारी को लेकर चर्चाएं होती है, लेकिन टिकट की जब बारी आती है तो सभी राजनीतिक दल की तरफ से ढाक के तीन पात के हिसाब से उम्मीदवारी दी जाती है, या कहें कि सिर्फ और सिर्फ संख्या मात्र ही प्रत्याशी के रूप में उतारा जाता है। और वही महिलाओं की सियासत की अगर बात करें तो मौजूदा समय में बिहार के 40 Loksabha सीट में से इस बार बहुत सारे सीट हैं जहां पर महिलाओं की मजबूत दावेदारी दिख रही है, या कहें कि महिला प्रत्याशियों की दादागिरी या कहें कि उनकी वंशवादी विरासत को आगे बढ़ाने की कोशिश की जा रही है। दरअसल सबसे पहले अगर बात हम करें महिलाओं की हिस्सेदारी और भागीदारी की, तो लालू यादव यानी कि राजद परिवार की तरफ से मौजूदा Loksabha चुनाव में दो प्रत्याशी चुनावी मैदान में है, जिसमें सबसे बड़ा चर्चित चेहरा जो 2024 आम चुनाव में है वो है रोहिणी आचार्य का। रोहिणी आचार्य छपरा यानी कि सारण Loksabha क्षेत्र से चुनावी मैदान में है, जो भाजपा के राजीव प्रताप रूडी को कड़ी टक्कर देती हुई नजर आ रही हैं। बात अगर रोहिणी आचार्य की करें तो रोहिणी आचार्य सिंगापुर में रहती है, लेकिन पिता लालू प्रसाद को किडनी डोनेट करने के बाद काफी चर्चा में आई और जिस तरीके से सिंगापुर से आकर छपरा यानी कि सारण की गलियों में धूल फांक रही है, लू का लहर में चपेट में गली गली प्रचार कर रही है, जनसंपर्क कर रही है, काफी कुछ चर्चा का विषय बना हुआ है। और ये कहा जा रहा है कि महिलाओं की जो वर्चस्व है, विरासत है, उसको आगे बढ़ाने की रोहिणी आचार्य भरसक कोशिश कर रही है। तो दूसरी तरफ लालू यादव की बड़ी बेटी पेशे से डॉक्टर की डिग्रीधारी, एमबीबीएस डिग्रीधारी मीसा भारती पाटलिपुत्रा Loksabha क्षेत्र से एक बार फिर से चुनावी मैदान में है, जिनके सामने राम कृपाल यादव हैं भाजपा के, यानी कि वही राम कृपाल यादव जो एक समय में लालू यादव के काफ़ी करीबी रहे, काफ़ी नज़दीकी रहे, लेकिन 2014 आम चुनाव से पहले राम कृपाल ने लालू यादव का साथ छोड़ दिया और चुनावी मैदान में पाटलिपुत्रा से उतर गए। हालांकि मीसा भारती 2014 में भी राम कृपाल से हार गई थी, 2019 Loksabha चुनाव में भी राम कृपाल से हार गई थी, लेकिन 2024 में फिर से चुनावी मैदान में हैं और अपोजिशन में चाचा राम कृपाल यादव हैं। हालांकि चर्चाएं जोर शोर से है कि मीसा भारती जब राज्यसभा में मौजूद हैं तो फिर से तीसरी बार Loksabha के लिए चुनावी मैदान में क्यों है। तो इसके अलावा बात अगर करें तो फिर सिवान से, जिस तरीके से सिवान में एनडीए की तरफ से जदयू कोटे से विजय लक्ष्मी प्रत्याशी हैं, जो रमेश कुशवाहा की पत्नी हैं, वो चुनावी मैदान में हैं, जो महिलाओं की सियासत को, महिलाओं की राजनीति को आगे बढ़ाने की कोशिश कर रही हैं। तो दूसरी तरफ हिना साहब, जो पूर्व सांसद, बाहुबली सांसद मोहम्मद शहाबुद्दीन की पत्नी हैं, ये इस बार आज़ाद उम्मीदवार यानी कि निर्दलीय के रूप में चुनावी मैदान में हैं और गली गली, मोहल्ले मोहल्ले, सड़क सड़क, हर तरफ घूमकर महिलाओं की कैसी भागीदारी होगी, महिलाएं कैसे राजनीति में, समाज में अपने हक और अधिकार के लिए मजबूती से खड़ी रहे, इसको लेकर लगातार कोशिश कर रही हैं और चुनाव प्रचार में जुटी हुई हैं। हालांकि हिना साहब की बात करें तो इससे पहले वो 2014 में, 19 में और 9 में भी वो चुनाव लड़ी थी राजद के टिकट से, लेकिन हार गई थी। लेकिन मौजूदा समय में राजद ने उन्हें टिकट नहीं दिया और हिना साहब निर्दलीय चुनावी मैदान में हैं, जबकि राजद की तरफ से अवध बिहारी चौधरी चुनावी मैदान में हैं। अवध बिहारी चौधरी वही हैं जो एक जमाने में, एक समय में शहाबुद्दीन के काफ़ी करीबी माने जाते थे। तो सिवान में भी महिलाओं की राजनीति को चमकाने की कोशिश हो रही है सिवान की राजनीतिक पिच से, और देखना होगा कि जनता कितना उन पर विश्वास कर पाती है। तो दूसरी तरफ आप फिर देखिए तो फिर वैशाली Loksabha क्षेत्र की बात अगर करें तो वैशाली Loksabha क्षेत्र से निवर्तमान सांसद वीणा देवी को फिर से लोजपा रामविलास की पार्टी की तरफ से उन्हें टिकट दिया गया है और वीणा देवी चुनावी मैदान में हैं और उनके अपोजिशन में आरजेडी कोटे से मुन्ना शुक्ला चुनावी मैदान में। हालांकि वीणा देवी वो भी अपने पति और परिवार की राजनीतिक विरासत को आगे बढ़ा रही हैं और आगे बढ़ाने की कोशिश भी कर रही हैं और लगातार चर्चा का विषय भी बना हुआ है। तो दूसरी तरफ सबसे युवा चेहरा, महिलाओं में सबसे युवा चेहरा के रूप में शांभवी चौधरी इस बार पहली बार चुनावी मैदान में उतरी हैं। अशोक चौधरी जो बिहार सरकार में वर्तमान मंत्री, उनकी बेटी शांभवी चौधरी समस्तीपुर Loksabha क्षेत्र से चिराग पासवान की पार्टी लोजपा रामविलास से चुनावी मैदान में हैं। काफ़ी स्टाइलिश हैं, युवाओं की जो रूप में सोशल मीडिया पर काफ़ी चर्चा और चर्चित रहती हैं। शांभवी चौधरी भी सभी ऐशो आराम को छोड़कर समस्तीपुर की गलियों में, धूल में, धूप में, लहर में चुनावी प्रचार में जुटी हुई हैं और लगातार चुनाव प्रचार कर रही हैं, जो इस बार महिलाओं की सियासत को ज़रूर दिखा रही है। या कहें कि महिला की भागीदारी क्या होगी उस पर लगातार चर्चा हो रहा है। तो दूसरी तरफ शिवहर में भी इस बार जो चुनावी मैदान में दो महिलाओं के आपस में टक्कर है, जो जबरदस्त टक्कर माना जा रहा है। एक तरफ कुख्यात अपराधी आनंद मोहन की पत्नी पूर्व सांसद लवली आनंद शिवहर से चुनावी मैदान में है, तो उनके अपोजिशन में रितु जायसवाल जो राजद के महिला प्रकोष्ठ के प्रदेश अध्यक्ष हैं, वो पत, उनके पति आईएएस भी रह चुके हैं। हालांकि रितु जायसवाल जो हैं मुखिया के तौर पर राजनीति में एंट्री मारी और राजद में उनकी अच्छी खासी पकड़ मानी जाती है और राजद ने उन्हें इस बार शिवहर Loksabha क्षेत्र से चुनावी मैदान में उतारा है। रितु जायसवाल के पति उन्नीस सौ पंचानवे बैच के आईएएस अधिकारी अरुण कुमार हैं, वो भी सारी आराम शानो शौकत छोड़ के शिवहर की गलियों में, शिवहर के सड़कों पर लगातार लोगों से जनसंपर्क अभियान चला रही है। तो दूसरी तरफ लवली आनंद और आनंद मोहन, उनके बेटे चेतन आनंद लगातार शिवहर में हर दांव पेच को खेलने के लिए तैयार हैं। लेकिन जनता किस पर विश्वास करेगी ये तो वक्त के साथ पता चलेगा। लेकिन इतना कंफर्म है कि शिवहर से राजनीतिक विरासत को आगे बढ़ाने की कोशिश महिलाओं के कंधे पर है। तो दूसरी तरफ रितु जायसवाल पहली बार यानी कि अपनी राजनीतिक विरासत को मुखिया से लेकर अब संसदीय प्रणाली में जाने की ओर अग्रसर दिख रही हैं। हालांकि जनता का विश्वास कितना उन पर मिलेगा नहीं मिलेगा ये तो बात अलग है, लेकिन चर्चाएं महिलाओं की जरूर हो रही है। तो दूसरी तरफ अगर बात करें मुंगेर Loksabha क्षेत्र के, तो जिस तरीके से मुंगेर Loksabha क्षेत्र में ललन सिंह जो जदयू के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष रहे हैं, कद्दावर नेता माने जाते हैं, ललन सिंह के खिलाफ राजद ने अनीता देवी को चुनावी मैदान में उतारा है, जो काफी चर्चा का विषय बना हुआ है। अनीता देवी वही हैं जो कुख्यात अपराधी अशोक महतो से कुछ दिन पहले, अशोक महतो ने 60 साल की उम्र में कुछ महीने पहले Loksabha चुनाव के कुछ महीने पहले अनीता देवी से शादी की और राजद ने उन्हें टिकट थमा दिया है और अनीता देवी चुनावी मैदान में है, जो सोशल मीडिया पर काफी चर्चित हो रही है। लोग तरह तरह के बयानबाजी भी कर रहे हैं, कमेंट भी कर रहे हैं, लेकिन टक्कर ललन सिंह से, सीधा टक्कर ललन सिंह से अनीता देवी का। हालांकि राजनीति की बात करें तो अनीता देवी की राजनीति से इससे पहले दूर दूर तक कोई ताल्लुकात नहीं रहा, कोई संबंध नहीं रहा। हालांकि अशोक महतो कुख्यात अपराधी रहे, कई मामले में उन पे सजा हुआ, 16-17 साल सजा काटकर जेल से बाहर आए हैं। इस बार उन्होंने चुनावी मैदान में अपनी पत्नी को उतार दिया है और चुनावी मैदान में लगातार वो मेहनत भी कर रही है। तो दूसरी तरफ जमुई Loksabha क्षेत्र, जहां प्रथम चरण में मतदान भी संपन्न हो गया है, लेकिन जमुई से जिस तरीके से पहली बार अर्चना रविदास चुनावी मैदान में आई और जिस तरीके से उन्होंने चुनाव प्रचार किया है, जिस तरीके से उन्होंने बढ़ चढ़कर एकदम आक्रामक रूप से जनसंपर्क किया, वो कहीं ना कहीं चिराग पासवान के जीजा अरुण भारती के लिए भी मुश्किलें खड़ी होती हुई नजर आई थी। हालांकि लोगों ने किन्हें चुना है, किन्हें वोट दिया है, ये तो अब जो है ईवीएम में बंद हो गया है, लेकिन इतना ज़रूर है कि जिस तरीके से अर्चना रविदास ने चुनावी मैदान में, चुनावी माहौल में अपनी उपस्थिति दर्ज करवाई है, जरूर महिलाओं की सियासत के लिए एक अच्छा संकेत जरूर माना जा रहा है। लेकिन संकेत के साथ साथ चर्चा भी काफ़ी कुछ होता रहा महिलाओं की राजनीति को लेकर। लेकिन इतना स्पष्ट है कि महिला राजनीति वर्तमान समय में बिहार में काफ़ी कुछ चर्चा का विषय में बना हुआ है। तो एक तरफ अर्चना रविदास चुनावी मैदान में जमुई से थी, जहां पहले चरण में मतदान संपन्न हो गया है, जैसा कि मैंने आपको बताया है। तो दूसरी तरफ सीमांचल का वह इलाका जिसको लेकर बिहार में बहुत कुछ बवंडर हुआ है, खास करके पप्पू यादव के साथ जिस तरीके से राजनीतिक रूप से दुश्मनी अपनाई गई या कहें कि राजनीतिक रूप से उन्हें सेट करने की कोशिश की गई, उनके समर्थकों के द्वारा ये आरोप लगाया गया कि पप्पू यादव को साइड किया गया। आनन फानन में पप्पू यादव की पार्टी जाप का जो है कांग्रेस में विलय करा दिया गया। लालू यादव और तेजस्वी यादव से रात के अंधेरे में मुलाकात हुई, लेकिन सीमांचल का पूर्णिया Loksabha क्षेत्र से पप्पू यादव को ही दरकिनार कर दिया गया। और पप्पू यादव का वो संवेदना भरी ट्वीट डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आकर कहना कि मर जाएंगे, चले जाएंगे, लेकिन पूर्णिया नहीं छोड़ेंगे। और वही पूर्णिया पर एक बार फिर से जिस तरीके से महिला प्रत्याशी के रूप में बीमा भारती को राजद सुप्रीमो लालू यादव ने टिकट थमाया है, ये भी अपनी पति की राजनीतिक विरासत को आगे बढ़ाती हुई नजर आ रही हैं। अगर बात बीमा भारती की करें तो बीमा भारती एक समय में नीतीश कुमार के काफी करीबी रही, नीतीश कुमार के कैबिनेट में मंत्री भी रही, लेकिन जिस तरीके से बिहार में अचानक महागठबंधन की सरकार गई और नीतीश कुमार के सामने जब अग्नि परीक्षा देने का मौका आया तो बीमा भारती के आत्मा बदल गए, या फिर क्या कुछ सेटिंग गेटिंग हुआ, बीमा भारती ने नीतीश कुमार के खिलाफ ही बगावत छेड़ दी, उनसे मन मोह जो है उचट गया या कहें कि मन मिजाज बदल गया और आखिरकार बीमा भारती पर राजद सुप्रीमो का जो है यही बगावत करने का फल मिला, रिजल्ट मिला कि उन्हें पूर्णिया से टिकट थमाया गया और पूर्णिया से महिला प्रत्याशी के रूप में बीमा भारती राजनीतिक पारी जो है पहले ही खेल चुकी हैं, लेकिन संसद का यानी कि Loksabha में पहुंचने के राजनीतिक पारी की शुरुआत कर दी है। अब जनता उन पर कितना विश्वास जताएगा ये तो वक्त के साथ पता चलेगा, लेकिन इतना ज़रूर है जिस तरीके से बीमा भारती का राजनीति सीमांचल में है, उनके पति अवधेश मंडल काफ़ी कुख्यात माने जाते हैं इलाके में, उनकी काफ़ी कुछ तूती बोलती है। फिलहाल वो यानी कि अवधेश मंडल जेल में बंद है, लेकिन अवधेश मंडल का जो राजनीति के साथ साथ अपराध की दुनिया में पकड़ है, अपराध की दुनिया के साथ साथ राजनीति में कैसे उसे फला गया, कैसे फुलाया गया, कैसे उसका लगातार विकास हुआ है, इसको भी आप भली भांति जानते हैं। जिस तरीके से रुपौली से बीमा भारती पिछले पांच बार से विधायक हैं, आप खुद बेहतर समझ सकते हैं। तो महिलाओं के राजनीति में खास करके दिल्ली की सल्तनत कैसे चलेगी, कैसे चलना है, बिहार से महिलाओं की हिस्सेदारी क्या होगी, इसमें बीमा भारती का ये पूर्णिया Loksabha सीट काफ़ी चर्चा का विषय में बना हुआ है और इसकी धमक, इसकी सुनाई, इसकी पहचान राजधानी पटना से लेकर दिल्ली तक सुनाई दे रही है। जिस तरीके से पप्पू यादव ने पूर्णिया को लेकर समाज के साथ साथ राजनीति में भी भूचाल मचाया है, तो आपने खुद कई बार अखबारों में पढ़ा होगा, टीवी पर सुना और देखा भी होगा, लेकिन अब देखना होगा कितना कुछ बीमा भारती पर जनता विश्वास जता पाती है। चाहे अनीता देवी की बात हो, अर्चना रविदास की बात हो, या फिर आप जिस तरीके से आप रितु जायसवाल के बारे में मैंने बताया है, इस सब लोगों के नामों की चर्चाएं डिजिटल प्लेटफॉर्म, सोशल मीडिया के साथ साथ सभी पार्टी में चर्चाएं हो रही है कि किन्हें जनता पसंद करेगी, किन्हें जनता पसंद नहीं करेगी, ये तो सवाल अलग है। लेकिन लोगों का प्यार, मेहनत, जिस तरीके से महिला प्रत्याशी अपनी अलग पहचान, अपनी सियासत में हिस्सेदारी को लेकर मेहनत करती हुई नजर आ रही हैं, वो काफ़ी काबिले तारीफ की बात है। लेकिन इतना ज़रूर है कि जिस तरीके से आम चुनाव 2024 में महिला प्रत्याशी चुनावी मैदान में हैं, वो कहीं न कहीं एक समाज के लिए, महिलाओं के लिए, आधी आबादी के लिए अच्छे संकेत माने जा रहे हैं। आप अपनी राय क्या रखते हैं, प्रतिक्रिया क्या रहते रखते हैं, जिस तरीके से इतने बड़े पैमाने पर इस बार महिला प्रत्याशी चुनावी मैदान में हैं, अपनी किस्मत आजमा रही हैं, ताल ठोक रही हैं, किस तरीके से Loksabha के अखाड़े में उतरी हैं, किस तरीके से मेहनत कर रही हैं, चाहे वो धूल की बात हो, गर्मी की बात हो, भूख की बात हो, प्यास की बात हो, या गली मोहल्ले की कुची या संकुच या छोटी पतली गलियों की बात हो, हर जगह महिलाएं घूम रही हैं, लोगों से अपने लिए वोट मांग रही है, अपना जो है कैसे जनता उनको आशीर्वाद देगी, प्यार देगी, ये आप अपनी राय क्या रखते हैं कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।